Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot 786। कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का जो टॉपिक है वो है no contact में कि आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं, क्या चल रहा है आपको लेकर, क्या वो कुछ सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं। तो ये जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिए, बाकी को स्किप कर दीजिए। जो लोग no contact में हैं उनके लिए ये रीडिंग है कि आपका पार्टनर क्या सोच रहा है। अगर आप लोगों के बीच में no contact है, बातचीत बंद है, बिल्कुल बात नहीं हो रही है आपके पार्टनर से, या फिर आपका पार्टनर लॉन्ग डिस्टेंस में है, दूरियां आ गई है, इस रिश्ते में सेपरेशन चल रहा है, तो ये रीडिंग आपके लिए पूरी तरह से है, ठीक है। तो जनरल रीडिंग है, टाइमलेस है, जब भी आपके सामने आती है कुछ ना कुछ गाइडेंस जरूर मिलेगा। ओके डियर, चाहे वो एक साल बाद आए, छः महीने बाद आए, दो महीने बाद आए या आज आए। ओके, तो चलिए पूरा फोकस अपने पार्टनर पे रखिए, देखते हैं कि क्या किस एनर्जी में है आपका पार्टनर no contact में, क्या वो आपको याद कर रहे हैं, क्या चल रहा है उनके दिल दिमाग में, क्या वो आपके बारे में सोचते हैं या नहीं। सन का कार्ड निकला है डियर, चलिए प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें कि no contact में मेरे व्यूवर्स के जो पार्टनर हैं वो क्या सोच रहे हैं, क्या सिचुएशन चल रही है और क्या हालात है। इतने सारे कार्ड नहीं लेंगे। ओके डियर, बहुत सारे हैं, नहीं तो मैं ले लेती, लेकिन इतने सारे नहीं लेंगे। चलिए, क्या सोच रहे हैं, क्या चल रहा है मेरे व्यूवर्स के पार्टनर no contact में, किस सिचुएशन में है, क्या चल रहा है। चलिए देख लेते हैं बॉटम की एनर्जी। वाओ, स्ट्रेंथ का कार्ड निकला है, क्या बात है, आज स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ निकल रहा है। तो हंड्रेड परसेंट यहाँ से पहला कार्ड ही हमारे पास में जो निकला था वो था द सन का कार्ड। तो पॉजिटिव एनर्जी के साथ में स्टार्टिंग हुई है। आगे देखते हैं कार्ड क्या बता रहा है। जगलिंग स्टार्ट हो गई है यहाँ से डियर, यहाँ से जजमेंट। तो हंड्रेड परसेंट जजमेंट देना चाहते हैं आप लोगों के बीच में, जिन लोगों के पार्टनर से बातचीत बंद हो गई है, no contact चल रहा है, तो ये पार्टनर आपके साथ में जजमेंट करना चाहते हैं। किस बात को लेके जजमेंट है, तो यहाँ पे टेन ऑफ कप्स है, यहाँ पे लड़ाई झगड़े हुए हैं, तो जिस भी बात पर लड़ाई झगड़े हुए हैं, फाइट हुआ है, चाहे वो thirdparty रही हो आप लोगों के रिश्ते के बीच में, तो डियर यहाँ पर जो डिसीजन है वो गुड डिसीजन निकलता हुआ दिख रहा है मुझे। आपके पार्टनर ने जो भी बातें आपसे छुपाई थी, जो तकलीफ़ें आपको दी हैं, जो दर्द आपको दिए हैं, उन सब चीज़ों से आपको बाहर निकालने की कोशिश करेंगे। ये पार्टनर की एनर्जी इस तरह की ही दिख रही है। इस रिश्ते पर काम करेंगे डियर। आपका जो रिश्ता खराब किया है, जो बातें जो बैलेंस इस रिश्ते में ख़राब किया है इस पार्टनर ने, वो सारी चीज़ें सही करेंगे और ये नाइन के नाइन पेंटिकल्स आपके लाइफ में लेकर आने वाले हैं। ट्रेवल करके आ सकते हैं डियर आपके लाइफ में और आपकी तरफ कोई ना कोई डिसीजन लेंगे। अगर आपके लाइफ में कोई thirdparty सिचुएशन था, फैमिली था या कोई ऐसी सिचुएशन थी जिसका आपने सोचा भी नहीं था और आपके सामने वो सिचुएशन छुपी हुई थी और अचानक से आ गई, तो डियर उस सिचुएशन की डेथ होती दिख रही है, वो सिचुएशन जो थी कहीं ना कहीं ख़त्म होती दिख रही है। ये पार्टनर आपको कोई ना कोई ऑफर देगा, कुछ ना कुछ ऐसा कोई दो दो कार्ड्स निकले हैं डियर, यहाँ से दो दो कार्ड्स निकले हैं, तो इसका मतलब मैं आपको बताऊंगी दो दो कार्ड निकले हैं यहाँ से, तो यहाँ पर यही दिख रहा है कि ये कार्ड कुछ बता रहे हैं। चलिए रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको साइन बता देती हूँ कि साइन क्या बता रहे हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे सन का कार्ड निकला है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस। तो देखिए कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस, तो कर्क वृश्चिक मीन राशि, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन, वृषभ कन्या मकर राशि, एरीज लियो सेजिटेरियस, तो डियर मेष सिंह धनु राशि, जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस, तो यहाँ पर मिथुन तुला कुंभ राशि। तो मैंने सारे साइन बता दिए हैं, यहाँ पर जो सारे साइन आए थे वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो ये एक जनरल रीडिंग है, साइन मायने नहीं रखते। अगर एनर्जी आपसे मैच होती है डियर तो ये रीडिंग आपकी है। तो सबसे पहले जो चीज़ यहाँ पर दिख रही है वो मुझे यही दिख रहा है कि पॉजिटिव, तो आपका पार्टनर जो है अगर आप लोगों के बीच में no contact है तो यहाँ पर क्लियर तरीके से दिख रहा है thirdparty सिचुएशन तो रही है, ठीक है। आप लोगों के बीच में thirdparty किस तरह से रही है मैं बता देती हूँ। पहला तो यहाँ पर ये लग रहा है कि अगर ये पार्टनर आपको कोई कमिटमेंट नहीं दे पा रहे थे या आपसे दूर भाग रहे थे या आपको आ, कुछ चीट किया है, कुछ धोखा दिया है, तो डियर ये सारी सिचुएशन की वजह जो है thirdparty रही है, क्योंकि thirdparty इनको सपोर्ट कर रही थी कहीं ना कहीं, ये आपकी तरफ नहीं आने दे रही थी thirdparty. thirdparty आपके पार्टनर को कुछ गलत बात बता रही थी आपके बारे में और उनको बांधे रखी थी। तो यहाँ पर यही दिख रहा है कि आप लोगों के बीच में अभी no contact है, लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, बातें बिल्कुल बंद है, आपका पार्टनर जगलिंग में चल रहा है, सोच ज़्यादा रहा है और आप भी सोच ज़्यादा रहे हैं। तो मैं दोनों की एनर्जी बता रही हूँ कि आपके पार्टनर भी बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, आप भी जगलिंग में फंसे हुए हैं कि ये सिचुएशन ऐसी क्यों हो गई, क्या हुआ। लेकिन दोनों ही लोग पॉजिटिविटी में सोचते हुए दिख रहे हैं। पॉजिटिव कार्ड निकला था, फर्स्ट कार्ड सन का कार्ड था। दोनों ही चाहते हैं कि जो अबेंडेंस है आपकी लाइफ में आ जाए, आप लोगों के साथ जस्टिस हो। अगर आप लोगों के बीच में कुछ प्रॉब्लम थी, कुछ जगलिंग चल रही थी, कुछ ऐसी सिचुएशन थी जो हालात को ख़राब कर रही थी, तो डियर यहाँ पर ऐसा लग रहा है आप दोनों चाहते हैं कि वो हालात से बाहर निकलें, चाहे प्रॉब्लम जो भी रही हो आप दोनों के बीच में।
पर डियर ये पार्टनर जगलिंग से बाहर निकलेंगे, एक न्यू डिसीजन लेते हुए दिख रहे हैं और न्यू डिसीजन लेने के साथ साथ मुझे यहाँ पर ये लग रहा है कि ये फैमिली के साथ में भी बात करने वाले हैं, आपके तरफ टेन के टेन कप्स आपको ऑफर करने वाले हैं। क्योंकि यहाँ से मैं इसलिए कह रही हूँ कि ये कप ऑफर करना चाहते हैं क्योंकि जजमेंट का कार्ड निकला है। अभी तक ये पार्टनर आपके साथ में बहुत ज़्यादा गलत किए थे, इन्होंने पूरी लड़ाई झगड़े कर कर, तकलीफ देकर, आपको बांध कर रख कर ने की कोशिश की थी, बांध कर रख रहे थे ये आपको किसी भी रिलेशन में, है ना, आपको अपनी मर्जी की नहीं करने दे रहे थे, इनकी मर्जी चला रहे थे, no contact सिचुएशन बना दी थी, सब बातें छुपा रहे थे। ये सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर तरीके से दिख रही है कि ये पार्टनर ने बहुत सारा झूठ बोला, बहुत सारी चीटिंग की, आपको धोखे में रखा। अब ये पार्टनर अपनी पावर में आते दिख रहे हैं। इन्होंने जो गलतियां की है, जो धोखा दिया है, वो सारी चीज़ें किसी thirdparty के कहने पर किया था। हो सकता है कि इनके फ्रेंड्स, मैंने कहा ना यहाँ पर दो कार्ड निकले हैं, तो फ्रेंड्स के इसमें इन्फ्लुएंस होकर ये पार्टनर जो है कहीं ना कहीं आपको भड़काने की कोशिश कर रहे थे या इनके फ्रेंड्स इन्हें भड़का रहे थे, जिसके कारण ये पार्टनर ने आपके साथ में रिश्ते को ख़राब किया, आपके रिश्ते को बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म कर दिया था। इनके पार्टनर कुछ गलत राय दे रहे थे, इनके जो फ्रेंड्स थे वो इनको गलत राय दे रहे थे कि आपके बारे में गलत चीज़ें सोचे आपके पार्टनर। ये चीज़ यहाँ पर क्लियर तरीके से दिख रही है। ये पार्टनर चाहते हैं कि इस रिश्ते में काम करे, इस रिश्ते पर वर्क करे। जो भी thirdparty है वो नहीं चाहती कि आप दोनों का रिश्ता बन जाए, आप दोनों एक हो जाएं किसी तरह से, तो वो thirdparty बहुत ज़्यादा इनको आ, इनकी पावर में लाने की कोशिश करती है, इनको बार बार मैनिपुलेट करती है। देखिए यहाँ से मैजिशियन का कार्ड है, तो कुछ ना कुछ तो मैनिपुलेट करने का काम करती है, कुछ ना कुछ मैनिफेस्टेशन ऐसा करती है कि ये पार्टनर जो हैं आपके उनकी बातों में आ जाते हैं, जबकि इनके पा, आपके पार्टनर की दिली तमन्ना है कि वो आपसे शादी करे, वो आपसे प्यार करे, वो आपको अपना ये तीनों कप आपको ऑफर करे, सेलिब्रेट करना चाहते हैं, स्ट्रेंथ में आना चाहते हैं, पावर में आना चाहते हैं। डियर, यहाँ से ये तीनों कार्ड यही बता रहे हैं कि आपका जो पार्टनर है वो स्ट्रेंथ में आना चाहता है, सेलिब्रेशन चाहता है और आपके साथ में वो पूरी लाइफ देखता है, बहुत ज़्यादा पैशनेट है, किसी चीज़ को खोने का डर भी है इस पार्टनर को। ये चीज़ें यहाँ पर दिख रही है। आप उनकी क्वीन ऑफ वॉन्ड हैं, तो वो पार्टनर कहीं ना कहीं आपको एक क्वीन की तरह देखते हैं, उनको ऐसा लगता है कि ये मेरी क्वीन है, ये मेरा सब कुछ है। लेकिन यहाँ पर कुछ लोग आपकी लाइफ में इन्वॉल्व हो गए हैं जो बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं कि आप लोगों का जो रिश्ता है वो आगे बढ़े। तो डियर, आप लोगों को किसी भी फ्रेंड से अपने दिल की बातें नहीं शेयर करनी है और ना ही कुछ अपने दिल के बारे में बताना है, क्योंकि आपको नहीं पता कि कौन व्यक्ति आपके लिए अच्छा सोचता है और कौन व्यक्ति आपके लिए गलत सोचता है। कोई तो है जो आपके पार्टनर को गलत राय देता है। हो सकता है कि उनके फ्रेंड्स हैं जो आप लोगों को मिलना नहीं चाहते हैं, मिलाना नहीं चाहते हैं। उनको ऐसा लगता है कि अगर ये पार्टनर आपकी तरफ आ जाता है या आपकी तरफ मूव करता है तो उनकी दोस्ती खत्म हो जाएगी, ये अपने दोस्तों को टाइम नहीं दे पाएंगे। ये बातें आपके पार्टनर ने आपसे शेयर भी करी होगी कि आपका पार्टनर ये चीज़ें बोलता भी होगा कि हाँ मेरे फ्रेंड्स बोलते हैं कि घर जाने की जल्दी है या अपने फ्रेंड से बात करने की जल्दी है, तुम तो हम लोगों को टाइम नहीं देते हो। तो ये बातें कहीं ना कहीं हुई है।
ये रिश्ते को ख़राब करने की, ख़त्म करने की इनके फ्रेंड्स ने बहुत कोशिश करी है और कुछ लोग कामयाब भी हुए हैं डियर। लेकिन आपके पार्टनर की बात करी जाए, आपके पार्टनर के दिल की बात करी जाए तो डियर आप समझ लीजिए कि जो आपका पार्टनर है पूरी तरह से आपके साथ में सेलिब्रेशन चाहता है, आपके साथ में लव चाहता है, स्ट्रेंथ में आता दिख रहा है, पावर में आता दिख रहा है। इसकी इच्छा है कि आपके साथ में ये कोई न्यू बिगनिंग करे, न्यू स्टार्ट करे, एक चेंज लेके आना चाहता है इस रिश्ते में। काफ़ी लोगों के पार्टनर ट्रेवल करके आना चाहते हैं। अगर इन्होंने आपके साथ में जजमेंट नहीं किया था या फिर ये किसी केस में फंसे थे तो डियर ये वो उस केस से निकलते दिख रहे हैं, जिस भी बंधन में फंसे थे वहाँ से मूव ऑन होने वाले हैं। इनको ऐसा लगने वाला है कि अब इनकी लाइफ में खुशियाँ आ गई हैं, इनकी लाइफ में हैप्पीनेस आ गई है डियर। ये पार्टनर आपकी तरफ आएंगे पर आते ही आपसे लड़ाई करने वाले हैं डियर। ये मैं पहले ही बता दूं कि ये पार्टनर जब आपकी तरफ आएगा तो आपसे लड़ाई कर सकता है, लेकिन लड़ाई कुछ ज़्यादा टाइम की नहीं है, उसके ही कुछ पल बाद आपके बीच में सेलिब्रेशन आ सकता है, किसी बात को लेकर कुछ खुशी की बात हो सकती है। ये पार्टनर आपको कमिटमेंट दे सकता है या फिर आपको कुछ ऑफर कर सकता है, उसी बात को लेकर आप दोनों के बीच में कुछ कहा सुनी हो सकती है। तो 100% पॉजिटिव एनर्जी के साथ में ये कार्ड आया है और मैं इसलिए कह रही हूँ कि इस फ्रंट में हमारे पास में सन का कार्ड निकला था, लास्ट में हमारे पास पेज ऑफ कप्स का कार्ड निकला था। तो ये पार्टनर जो पॉसिबिलिटी लेके आना चाहते हैं, जो आप सिचुएशन के बीच में अबेंडेंस लेके आना चाहते हैं, ये खुशियाँ लेके आना चाहते हैं और ये स्टार्ट भी उसी से करेंगे और ख़त्म भी ये इस पार्टनर की जो सोच है ये आपको अपना कप ऑफर करना चाहते हैं। बस थोड़ा सा डर रहे हैं आपकी तरफ आने में क्योंकि इन्होंने सिचुएशन को ख़राब कर दिया है। अभी आपसे इनकी बातचीत बंद है। कुछ लोगों के पार्टनर ने मैसेज करना स्टार्ट कर दिया है, कॉल करना स्टार्ट कर दिया है और काफ़ी लोगों के पार्टनर मैसेज और कॉल कर रहे हैं और काफ़ी लोगों के पार्टनर को आ, उनका मैसेज और कॉल्स मिल सकता है। आप लोगों को मिल सकता है आपके पार्टनर का कॉल मैसेज, ओके। और ट्रेवल करके आता हुआ दिख रहा है, आती हुई दिख रही है डियर, पर ये जिस भी हालात में आने वाली है, सबसे पहले तो आपके पास में रोने वाली है, बहुत दिल से रोने वाली है, अपने हालात बताने वाली है, जो मजबूरियां हैं वो आपको बताने वाली है। जिस भी कारण से ये डेथ की स्थिति आई थी इस रिश्ते में, वो सारी चीज़ें आपसे शेयर करना चाहती है, अपने दिल का हाल सुनाना चाहती है। इनकी लाइफ में ये thirdparty सिचुएशन किस तरह से आई, ये क्यों ऐसी जगलिंग वाली स्थिति में फंस गई, ये क्यों दूसरों की बातों में आ गई, वो सारी चीज़ें आपसे शेयर करना चाहती हैं और वो आपके साथ में न्यू बिगनिंग भी करना चाहती है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो चलिए कुछ मैसेज के थ्रू देख लेते हैं कि मैसेज क्या बताना चाह रहे हैं। तो डियर चलिए देख लेते हैं क्या आ रहा है। यहाँ कुछ छोटे छोटे से मैसेज नंबर्स निकले हैं, चलिए वो भी ले लेते हैं। मैं लेना नहीं चाह रही थी, पता नहीं कहाँ से आ गए वो मैसेज में, तो चलिए कोई बात नहीं, आ गए तो अब ले लेते हैं, मना नहीं करेंगे। प्लीज़ यूनिवर्स बताइए। ओके, इतने मैसेज लिए हैं डियर। यहाँ पर जो दिख रहा है फ्रंट में वाई हो सकता है डियर, किसी का नाम वाई से, जी है डियर, ओके। यहाँ एक ब्रोकन हार्ट है और यहाँ पर दिख रहा है सोशल वर्कर, आपका पार्टनर या आप कोई सोशल वर्कर हो सकते हैं। फोकस, तो डियर अभी आपका पार्टनर आपके ऊपर पूरा फोकस रखे हुए हैं, पूरी नज़र बनाए रखे हुए हैं कि अगर ये आपकी तरफ आते हैं या मूव करते हैं तो आप कैसा रिएक्ट करेंगे, क्या आप इन्हें अपनाएंगे या नहीं अपनाएंगे, ये सारी सिचुएशन के बारे में सोच रहे हैं डिवाइन यूनिवर्स। तो डियर इनको डिवाइन पर ही भरोसा है कि ये सिचुएशन जो इन्होंने ख़राब कर दी थी, बस इसमें डिवाइन ही कुछ कर सकते हैं, यूनिवर्स ही कुछ कर सकती है। तो ये पार्टनर बैलेंस लाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे, बहुत ज़्यादा दिल तोड़ मेहनत करने वाले हैं। आपको थ्री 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 बहुत ज़्यादा दिख रहा होगा डियर, यहाँ से ये मैसेज खुद आए हैं तो ये यूनिवर्स की तरफ से समझ लीजिए। एन हो सकता है किसी का नाम हो यहाँ पर, क्योंकि ये मैसेजेस मैंने नहीं लिए थे। यहाँ पर डी निकला है तो डी से किसी का नाम आता हो। यहाँ पर ट्रिपल नाइन है, नाइन नाइन नाइन, तो आपको नाइन नाइन बहुत ज़्यादा दिख रहा होगा। एच से किसी का नाम हो सकता है। गुड फ्रेंड, तो मैंने कहा ना इनके गुड फ्रेंड ही जो है जो इन्हें मैनिपुलेट कर रहे हैं, जो इन्हें भड़का रहे हैं, इसी कारण से ये पर्सन अभी तक आपके रिश्ते में कोई एक्शन नहीं ले पाए थे, अभी तक आपको कोई डिसीजन नहीं दे पाए थे। लेकिन डियर अभी यहाँ पर जो हमारे पास में टू पेंटिकल्स निकले, तो इनके फ्रेंड्स इनको कितना भी भड़काने की कोशिश करें या इनके माइंड में गलत बात लाए, ये पार्टनर जस्टिस करेंगे, होप रखे हुए हैं और हंड्रेड परसेंट ये पार्टनर आपके साथ में होप रखे हुए हैं। सवाल, तो डियर क्वेश्चन, इनके बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे ऐसे सवाल हैं इनके दिल में चल रहे हैं जिसका आंसर ये आपसे पूछेंगे। और हो सकता है मैंने कहा ना कि आपसे बहस भी करेंगे उस बारे में कि कैसे ये हालात बिगड़े, क्यों तुम किसी और के पास गई थी या गया था, क्यों तुमने मुझे छोड़ा, ये सारी बहस आप लोगों के बीच में हो सकती है। मिसअंडरस्टैंडिंग, तो मिसअंडरस्टैंडिंग का कार्ड निकला है, लेकिन दूसरा कार्ड जो है वो है पॉजिटिव एनर्जी। तो डियर जो भी बातें होंगी वो पॉजिटिव होंगी, पॉजिटिव एनर्जी के साथ में ये पर्सन आपकी तरफ आएंगे। इग्नोर, तो डियर अगर आप इन्हें इग्नोर कर रहे थे तो उस इग्नोर वाली बात पर ये पर्सन आपको छोड़ने वाले नहीं हैं। ई निकला है, ये पर्सन आपसे बहुत लड़ाई करने वाले हैं कि आप इन्हें इग्नोर क्यों कर रहे थे, क्यों आपने इतनी दूरियां बना ली थी, क्यों आपने इन्हें ब्लॉक कर दिया था, क्यों आप इन पर ध्यान नहीं दे रहे थे, क्यों आप में इतना चेंज आ गया है। तो ये बातें आपसे आपका पार्टनर कर सकती है या कर सकता है। I hope इस रीडिंग से आपको कोई ना कोई गाइडेंस मिला होगा। अगर गाइडेंस मिला है तो प्लीज़ लाइक कर दिया कीजिए और वीडियो पसंद आया है तो भी लाइक कर दीजिएगा, और अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।